नमोस्तु महाराज श्री, आपके श्री चरणों में बार बार तरह बार नमोस्तु नमोस्तु नमोस्तु। निर्वेक सागर जी महाराज, संदान सागर जी महाराज के श्री चरणों में तरह बार नमोस्तु। महाराज श्री, उदयपुर आपके इस ऐतिहासिक इंदौर के चातुर्मास के उपरांत उदयपुर की तरफ आपका विहार हो। 2017 में हमको चातुर्मास का संयोग मिला था और आचार्य श्री का संयम स्वर्ण महोत्सव वहाँ संपन्न करने का हमको अवसर प्राप्त हुआ था। और महाराज श्री, आचार्य श्री का उस समय आदेश ही था कि आपको उदयपुर पधारना है। उसके बाद हम डोंगरगढ़ गए निवेदन करने, पर हमारा भी पुण्य का उदय था कि आचार्य श्री के ध्यान में उदयपुर नगर आया और आपका आद-, आ-, ऐतिहासिक चातुर्मास संपन्न हुआ। महाराज श्री, आज एक कोई शंका लेकर उपस्थित नहीं हुआ हूँ, एक निवेदन आपके श्री चरणों में करना चाहता हूँ। एक निवेदन आपके श्री चरणों में करना चाहता हूँ कि माननीय उच्च न्यायालय में बहुत समय से सम्मेद शिखर का जो केस है उच्च न्यायालय में हमारे और श्वेतांबर समाज के बीच में चल रहा था, उसका निर्णायक दौर अभी संपन्न हो रहा है और थोड़े ही समय में वो निर्णय आने वाला है। तो आप ऐसी भावना प्रेषित करें वो निर्णय हमारे पक्ष में जाए, ऐसी भावना आप प्रेषित करें और हम भी ऐसी भावना करें कि वो निर्णय हमारे पक्ष में जाए। महाराज।
देखिए, सबसे पहले तो मैं चाहूँगा कुंथु जी और संपत जी का जोरदार अभिनंदन करें। यह चेहरा इस कार्यक्रम को देखने वाले सभी का जाना पहचाना चेहरा है। 2017 के उदयपुर चातुर्मास के ये सूत्रधार रहे हैं और बहुत तत्परता से पूरे चातुर्मास की व्यवस्था को इन्होंने सुव्यवस्थित तरीके से संपन्न किया। ये एक धर्मनिष्ठ स्वाध्यायशील विद्वान हैं और इन्होंने अपना पूरा जीवन ऐसे ही मार्ग में लगाया। आप सबने शंका समाधान के कार्यक्रमों में भी इन्हें अनेक बार संचालक के रूप में देखा भी होगा। बहुत समय इन्होंने दिया है और आगे भी देते रहते हैं। एक बार जोरदार करतल ध्वनि से इनका अभिनंदन कर दे। ये दोनों मूर्तियाँ बहुत समर्पित भाव से अपना काम करते रही हैं। आपने जो बात अभी रखी, ये बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि हम थोड़े से जैनी अपने तीर्थों के लिए वर्षों से अदालतों में लड़ रहे हैं। हमारा बहुत सारा समय, शक्ति और पैसा अदालतों में खराब होता है। लाखों करोड़ों रुपया सालों से हमारे बर्बाद हुए। काश ऐसा होता कि हम आपस में मिल बैठकर कोई फैसला निकाल लेते तो ऐसी स्थिति नहीं होती। दुर्भाग्यपूर्ण है, उन्नीस सौ छियानवे संतानवे के आसपास झारखंड उच्च न्यायालय ने एक अच्छी व्यवस्था दी थी कि एक सम्मेद शिखर की संपूर्ण व्यवस्था को चलाने के लिए दिगंबर श्वेतांबरों की संयुक्त बोर्ड बनाने का निर्णय दिया और कहा कि ये सब मिल के काम करो। मैंने कहा था कि ये बहुत अच्छा फैसला है, दो भाइयों को एक थाली में साथ बैठकर खाने का निमंत्रण। बहुत अच्छा होता यदि वैसे ही फैसले को सभी निर्बाध रूप से चलाते रहते, पर हम जानते हैं भाई भाई के झगड़ों से अदालतें भरी पड़ी है। हम तो यही भावना भाते हैं कि इस भाई भाई की बीच की एक खाई मिटे, झगड़े हमेशा हमेशा के लिए समाप्त हों। हम जैन धर्म के मूलभूत सिद्धांतों को सुरक्षित और संरक्षित रखने का प्रयत्न करें। ऐसा कुछ भी ना हो जिससे समाज में आपस में विभाजन हो, समाज बटे और हमारे तीर्थ, हमारे धरोहर हमारे हाथ से चले जाए, क्योंकि आपस की लड़ाई हमें आफत में डालती है और ये हम आपसी झगड़ों से बहुत नुकसान भोग बैठे। जहाँ तक मुझे जानकारी है, माननीय सर्वोच्च अदालत में आज भी इस पर बहस हुई है, संभवतः भी एक दो तारीखें और लगेगी। मैं भावना भाता हूँ कि ये निर्णय ऐसा निर्णय हो जो समाज के हित में हो, धर्म के हित में हो, दोनों घरों में उजाला करने वाला हो, दोनों पक्षों के लिए अनुकूल। इसलिए मैं आज आप सबसे कहता हूँ, सब लोग चूंकि ये निर्णायक रूप में आ गया है, ये भावना भाई नमोकार मंत्र की आराधना करें कि एक ऐसा फैसला हो जिसमें जैन धर्म की जीत हो। ये ऐसा फैसला हो जो जैनत्व को प्रतिष्ठित करे, सबको सन्मति दे भगवान की भावना भाते हुए ये भावना भाए कि ये फैसला सबके हक में हो और हम सब मिलजुल कर उस तीर्थ को संरक्षित और संवर्धित कर सके। मैं पूरे देश के लोगों को कहता हूँ, जब तक ये निर्णय नहीं आता, ये बहस पूरी नहीं हो जाती, फैसला नहीं आता, ये भावना तो हम भाई सकते हैं और ऐसी भावना भाए कि सारे झगड़े ही मिट जाएं। विगत दिनों में कई ऐसे प्रयास किए गए, मेरे पास भी कई बार बात आई, कई मसौदा भी तैयार हुआ, लेकिन दुर्भाग्य आपस में तालमेल नहीं बन बैठ पाया। चलो अदालत ही सही, पर अदालत में ऐसा फैसला है जो सबके हृदय को प्रसन्नता से भर सके, हमारी निष्ठा, हमारी श्रद्धा सुरक्षित रख सके, क्योंकि सम्मेद शिखर हमारा सब कुछ है, वह हमारी आन बान सब है, वो हमारा प्राण है। उसके लिए तो हमें सब कुछ खोने के लिए भी सोचने की ज़रूरत नहीं है। हम ऐसी भावना भाएं कि सब मिलजुल कर एक रह सके और आगे बढ़ सके। एक बार पुनः यही भावना भा करके अपने आप को आगे बढ़ाएं।